कौन है रहे लाइब्रेरी में फोन साइलेंट पर रखता है पोता नहीं अरे बाबा लाइब्रेरी नहीं ये शॉपिंग मॉल है लड़कियों का मेला लगा है तुम यहां बोर हो रही थी ना एंटर्टेंबंट चाहिए तो चलो तुम्हें 3D मुवी दिखाती हूं सच में आन को आपका भी डर नहीं है मुझसे गंदी-गंदी बाते कर रहा है कीरे क्या बॉला रहा था आजा सीधा आजा सुना मैडम यह मुझे होट कहका रात में बुला रहा है क्यों रहे तुछ जानता नौई ये कौन है यहां के होडी की बेटी है तेरी हिम्मोथ कैसे हुई तेरी तो मैं खाल उधेड़ दूगी हा मैडम ऐसे लड़के बढ़ तो रेप चार्ज लगा अगर जेल में डाल देना चाहिए बीच और इसे फासी पर लटका देना चाहिए अरे तो चुप-चाप सौरी बोल देना ओए खुद को थौपण वार और सौरी बोल सौरी अपने पप कर दो कभी पंगा नहीं लूँगा चलो एक दम डॉर्ना नहीं बेटी नीश्चिन्थ होके जाओ थांक्यू माम उसकी तो मैंने हालत ही पतली कर दी लाइब ड्री में बड़ा मजा आया मैं रीट क्या है ग्यारा क्या एक राट के दस हजार दस हजार दस हजार दस हजार वार्ट देखिये मिस मैं कोई ऐसा वैसा लड़का नहीं हूँ है क्या मगवास कर रहे हो तुमने मेरे रेट कप अगर कोई सुन लेगा तो फ्यूचर में मेरी शादी की प्रॉब्लम हो जाएगी, मेरी जिन्दगी बरबाद हो जाएगी, सब मुझे आवारा समझेंगे पागर हो गए हो क्या? मामला क्या है? देखिया ना सर, इसने मुझे क्यूट कहा, रात को घर पर बुला है, रेट दस हजार कहती है, क्या कहा? एक रात का दस हजार? सर, मेरी बात तो सुनिए प्लीज मैं हूना मामला सुलजाने के लिए, बताओ इसने क्या पूछा, इसने मुझे से रेट पूछा था, फिर इसने क्या कहा? इसने कहा 10 सर समयने से 11 कहा था सर सुना अपनी इसने फिर से अपना रेट बढ़ा दिया अरे बापने इसका रेट तो बढ़ता जा रहा है पुड़ा सावधान रहना पड़ेगा अच्छा सुनो बेटी, तुम मैचोडी की बेटी हो ना, उनका नाम इस तरह बदनाम मत करो, जो कर रही हो वो गलत बात है, दुबारा कभी ऐसा करना भी मत, चलो जाओ, हुआ ना, जैसी करनी ब्यासी भरनी, मैटर खतम, सब लोग क्लास में जाओ, कोई या नहीं रुके का, get आउट, इस थ्योरी के तीन हिसे है, इस सेमेस्टर में हम जादेंगे, प्रफेसर लेक्षर बंद करो, अब यह बरदश्ट नहीं होएगा, इसे आज ही खतम करने का है, क्लास खतम होने में अभी टाइम है, खामोश, अत्वमाजी सतकली, इस गुंडे विक्रांत को सस्पें जानता हूँ, क्लास खतम होने दीजे, इस मामले को हम बाद में सुलजा लेंगे, प्लीज, देखा, सब के सामने कैसा भोला बट रहा है, अब ये नाटक बंकर, ये मामला यही सुलजेगा, अभी के अभी, ठीक है, आपने ठीक से सोच तो लिया है, ना, एक बार मैंने रॉमैंटिक रामनाथन गुरुपंति के बार में, आपके पास क्या समाचार है, अच्छा विकरांच सुनो, रॉमैंटिक रामनाथन की गुरुपंति का एक वीडियो हमारे पास है, मैं सबको दिखाता हूँ, ओवर टू स्टूडियो, हाई, प्रोफेसर साब, ये शैर्ज रात को मतली काया था, पेट का रहा हो गया, मैं जाता है, ये, गंबच, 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 तू अगर पूरी क्लास के सामने बदनाम करेगा, तो हम भी अचुपनी बटने वाला है, एक मिनिट सर, ये, मेरे पास टाइम नहीं है, बबलू, तुम्हें हेटपून्स पर दुम मचा रही है, अब आपकी बारी है, सर, आप कोई मामुली चाटिंग मास्टर नहीं है, एक आदमी और चार-चार लड़किया, हेमा, रेखा, जया और साथ में सुष्मा भी, चौबीज घंटे चैटिंग, फ्लर्टिंग, फोटो शेरिंग और पता नहीं क्या-क्या, क अरे, सारे की ये कराए पर जागवाला पानी फेर दिया, इडियेट्स! आप इनको क्यू डाट रहे थे, पहले खुद की हरकते तो देखो, चलो भी से! अच्परिमेंट की भी हद होती है पूरे कमरे को इसने जादोई गुफा बना दिया एई उटना तुबूल गया कि आज बॉक्सिंग का मैच है डाड़ी प्लीज डाड़ी यह बॉक्सिंग और कराटे नहीं सीखना है सोने तो ना मॉम आगई सील चेंज करो अरे सीरिट देखेगी तो मार देगी मॉम गुद मॉर्निंग मॉम मेरा प्यारा बच्चा यह क्या सुबह सुबह इसे जगाने आ गए जगाने आ गए तुम भी यही सोचती हो मा बेटे दोनों एक से हैं बेटा एक नमबरी मा दस नमबरी चल पकाड़ इसे आज आ रिंग में चल झाल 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 क्यों मास्टर प्रेक्टिस के लिए आप से बॉक्सर लाने को कहा था पहलवालने के चले आए चेंपियन बनने के लिए पहलवानों को हराना पड़ता है देखो बच्चा बेचारा डर गया इसे बच्चा समझने की गलती मत करना इसमें रॉकेट जैसी तेजी है यह अगर एक बार शुरू हो गया तो खुद से ही रुखता है कोई दूसरा रही रोक सकता अच्छा क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा तुम दोनों मिलकर मेरा कुछ भी नहीं उखाड सकते इह इनकी जरूरत नहीं है मैं अकेला ही काफी हूँ लगता है हॉस्पिटल में भरती होना है या अच्पाः याह याह यह याह याह हुँ अ अख हाफ और कितनी मार खाएगा मेरी बात मान पेपर पेसे साइन कर दे कुछ भी हो जाए पर में साइन महीं करूँगा मैं देखता हूं कि वह पेपर साइन कैसे नहीं करता फिक्र मत कीजिए पेपर साथ शाम तक ही मुंबेई पहुँच जाएंगे जाकू देना कर कर साइन कर संभाजी मैं मेले हूँ जनता की सेवा करता हूँ पर तुमने मुझे गुंडा बना दिया थेंक्यू मामा सुने मूर्ती जी साइर से चाकू निकालना और ठीक से मामा का इलाज करवाना जी पेपर्स दो संभाजी आए अंटी पोहा चाहिए क्या अच्छा बनाई तो डेदो अरे बबलु तो बास क्यों खा रहा है ये तो परसों का है धुद्टे को देने जा रही थी पहले बताना चाहिए था ना तेरे लिए बासी ही सही है ऊँआ बासी अंकल आपका एक बात पूछ नी थे पूछ तो लि मुझे चार बात पूछनी है चार सवाल तो हो गए कब अभी हुए ना हर घर में एक पागल होता है यहां पूरा घर पागल खाना है रुकना सरा मैंने तिरी लिए लुकी का दलिया मूं की सबजी बाजरे की रोटी सब रखी है भरुआ कद्दू करेले की चटनी तर्बूस की सब्सक्राइब और तुराई की मिठाई वो भी खिलाओ ना जिस तिन तुम्हारे पेट में गैस नहीं होगी न उस तिन बनाओंगी इसकी मत सुनना तु टिफिन खाना इसे मत खिलाना तू खा तू खाजा खाजा चल जब घर के पास मंदीर अबान प्रसंद हो गया तेरा रेग्योलर भिखारी कब आएगा देखा किया अंटी रेडियो पर रेसिपिस उनके खाना बनाती है टिफिन भरती है और तो इस जेंगर को दे देता है बेचारी मॉम रोज प्यार से मेरे लिए खाना बनाकर टिफिन में पाक करती है मैं तो तेरे टिफिन से भी खा सकता मुझे खाना के लाकर मेरी मॉम खुश और इसे खाना मिल गया इसलिए ये भी खुश मतलब सब के सब हैपी मैंने तेरे टिफिन नीखा इसलिए मैं खुश है अच्छा लगा ना ठीक है कूली वाली पगार मुझे दिया करना मैं मैं उठा लूंगा क्लास क्यों नहीं गया क कॉलेज में नहीं आया है तरी हिम्मत कैसे पाक करने की है अरे तो बोर्ड लगा तरी तो निकले यह से यह लोग दिनेश के नाम पर रोज गुंडा गर्दी करते हैं अपनी बाइक वहां लगा देखते हैं क्या करते हैं नहीं यार दिनेश वैसे भी अम पर गुस्सा है उस आप यह जे हैं तरहु करते हैं? हाई अंकर हाई अनगा हाउ यू येलो हाल चाल क्या है मैं बहुत अच्छी हूँ आप कैसे हैं मैं ठीक हूँ तुम्हारे पापा जमीन पर भी कदम रखते हैं या फ्लाइट में ही रिटायर होना चाहते हैं आप तो उनके बच्पन के दोस्त हैं मुझसे बहतर तो आप उने जानते हैं मॉम डाड ऑस्ट्रेलिया गये है तो उनके वापस आने तक मैं दादी के साथ यहां रहूंगी अच्छी बात है एनिवे मैंने सारी फॉर्मालिडिस कर दी है यह देख लो यह तुम्हारे अड्मि मद की प्रेमने का त्राजान मी कुछ अपले का एदू तमने मन सो तेलु पले खा तेलु कुटक भाश चे तकागा तेलु कुटक भाश चे तकागा तेलु कुटक भाश चे तकागा तुम मास क्यों रही हो नहीं कोई बात नहीं प्लीज मुझे बताओ कल सच में पार्ग जाओगी भला ऐसे प्रपूजल को कॉल मना कर सकता है अच्छा यह कार्ड देखो जरा यह कार्ड की कीमत है 70 रुपीज और वो गुलाब करीबन 20 रुपए का होगा और और गोल ट्रिंग 15 रुपए की होगी वो गाना जो उसने काया वो भी एक पुरानी फिल्म का था जो उसने नहीं किसी और ने लिखा तो टोटल एक सो पांच रुपए में तुम सेट हो गए तो प्रपोस करने के लिए कोई क्या करेगा हजारो लाखो करेगा देख मैं पैसो की बात नहीं कर रहे हूं एक लड़की का प्रपोसल कुछ हटके होना चाहिए यार तुमको ऐसा लगना चाहिए जैसे यही तो है मे यहारा कोई बॉइफरेंड है क्या नहीं तो होगा भी नहीं तुझे पता है कल रात मैंने अजीब सा सपना देखा क्या देखा मैं किसी की खोज में हिमालय पर चड़ रहा था जारु तरफ भर्फ थी हड्या कड़कड़ा रही थी फिर भी डर नहीं रहा था मैंने सामने व तभी मैंने एक आवाज सुनी, लगा जैसे किसी ने मुझे छुआ, उस उफनती पानी में अचानक एक अंगूठी मेरे हाथ लगी, और जैसे मैंने उसे पहना, फिर क्या हुआ, मैं नदी में नहीं घर पर था, तो डरने की क्या बात है, ये तो एक सपना था ना, मैंने भी प उसी पल से, मुझे हर इंसान का भूध, भविश और वर्तमान साफ नजर आता है, वा, ये कमाल हो गया, जादू य अंगुठी हमारे पास है, आश्चर है रत अंगेज, इस अंगुठी का ओडर देने के लिए 2999, तुझे यकीन नहीं हो रहा है क्या, ये तुझे यकीन नह ड्रामे बाजन, मैंने बहुत देखें हैं, ये सारी ट्रिक्स मेरे साथ काम नहीं करने वाले इस ड्रामे के सबी ट्रिक्स वास्टविखए हैं, हुट स्के अक्षर अ है तुम अपने माबाप की लौती बेटी हो और तुम्हें पपीज बहुत पसंद है तुम्हें एक पाला भी है तुम्हारा फेवरेट नंबर साथ है तुम्हारा फेवरेट हिरो सल्मान है और फेवरेट कलर ब्लाक है तुम इस शहर में नहीं नहीं आई हो तुम्ह बारे में सारी बाते बता रहा है लगता है इसने तुम्हें भी बख्रा बनाया है बख्रे का क्या मतलब ये विक्रांत है हमारे कॉलेज का टॉपर हर मेरा बेस्ट फ्रेंड ये सारा दिन मस्ती करता रहता है तूने इसके साथ क्या किया अच्छुली मैडम ने जो एंट्री मा खुदी पोस्ट कर रखी है घौड तुमने तो मुझे डराई दिया था तुम सच में बहुत पनी हो डैरी ने मुझे कहा था कि तुम यहीं मिलो भाई वो रही लड़की सीरिसली शिल्पा तुम अब भी नहीं बत ली और बताओ क्या चल रहा है क्यारे सुना है तु श्टर्ण दिखाती है हा मझे भी तो दिखा नीचे भागर कौन है रहे तु जानती है किस से पंगाले रही है क्यारे तेरा मा लेका यह वो नहीं स्टूडेन्ट है यहां की नहीं है छोड़ो से जबान चलाता है तेरी मा की जगड़ा तेरे मेरे बीच है, माबाप को बीच में क्यों खसीटा है, सालेक सापना एसे! कि यह कॉलेज है कोई देशी दारू काड़ नहीं सर लडाई इसने शुरू कि थी नहीं सर इसने उस लेड़की से बता आप आवाज नहीं लडाई के वक्त तुम यहीं थी ना गलती किसकी थी किसने लडाई शुरू किया है चुप मत रहो जवाब दो कि अरे सर तुम्हें कॉलेज से एक हफ्ते के लिए सस्पेंड किया जाता है लेकिन गेर आउट फ्रॉम्हाइब तुमने ऐसा क्यों किया वो तो तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड है एक अच्छा लड़का है उस गुंडे की गलती पर तुमने उसका नाम क्यों ले लिया मैं तुमसे बात कर रही हूं कुछ बोलो तुसे क्या हूं तुम रो क्यों रही हो मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था वो दिली शेख तरिंदा है हैवान है एक रास पार्टी में तब से वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा है कि वीडियो की सीडी बनाएगा और उसे बेचेगा वो मुझे बतनाम करना चाहता है सिर्फ मैं ही नहीं और भी बहुत सी लड़किया है जिन्हें वो ब्लैकमेल कर रहा है अंकल को बताओ तुमने पुलीस कंप्लेंट क्यों नहीं की उसका भाई लोकल मले है बड़ा गुंडा है चोटे हवल्दार से लेकर बड़े नेता थक सब उससे डरते हैं तुम घबराओ मात मैं अंकल से बात करती हूं ठीक है अब आप क्या करेंगे अंकल मेरी तो हिम्मती जवाब देती जा रही है बेटी लोग जानेंगे तो क्या कहेंगे कि प्रिंसिपल की बेटी नहीं ऐसा गलत काम किया है अगर दिनेश हैवान है तो उसका भाई उससे बड़ा शैतान है इस बारे में किसी से मदद लूँगा तो मैं ही बदलाम हो जाओंगा तुम्हें मेरे बारे में तो सोचा हो था अगर जरा भी सोचा होता था हम इस प्राब्लम में नहीं पस्ते हर प्राब्लम का सुलीशन होता है सर उसने आपकी बेटी की प्राब्लम के साथ साथ आपकी प्राब्लम भी सॉल्व कर दिये सर आभे मेरे आदमे को टिकेट क्यों नहीं दिया तू यहां पर नया मैनेजर आएला है लेकिन जाने बाई यहां का पुराना खिलाडी है तारे टिकेट ओनलाइन भी गए है आभश इस सिलीम का स्टार अपना उस्ता दे अपुर उसका चेला टिकेट नहीं दिया तो तेरा विक जाने जाने तो तो जानता है ना बोलो गुंडे उन्हें भूल जा यार मैं भूल जाओ यह क्या क्या रहा है तू पहन जी तुझे देख रहे हैं कमसे कम उनसे तो डर क्या वा भिडू क्या प्रॉब्लों में मैं तो एक फैन हूँ हम अपने भगवान की फिल्म के लिए यहां जलसा कर रहे हैं खुशिया मना रहे हैं नाच रहे हैं लेकिन कुछ लोग रिलीस से पहले फिल्म की पाइरेट लोग से बंगा चलो उसको सबक सिखाने नहीं नहीं सर मैं आपको मुसीबत में नहीं डालना चाहता हूं वहीं मुसीबत नहीं मैं हूना कसम पीक्या उस्ताद की कौन हो रहे तुम लोग यह जगे का कुना कुना चान मर क्या चलो जब्ली करो उताव को भीक्या चाहता हुँ नहीं हुआँ झालो दुमित आप टूप बहुआँ बहुआँ की तूँझ पालो बहुआँ यह तूँदित आप बहुआँ बहुआँ अबे लुक्के नई पिच्छर देखने के तरीके होते हैं दो एक ठेटर में और दूसरा पारेसी गर के अप उनने अपनाया पहला रास्ता और तूने अपनाया गलत रास्ता एक बार एक बार फर्स डे फर्स चो देख तू सीडी शापना छोड़ देंगा रिलीस से पहले ही सीडी मार्किट में और सारे ठेटर खाली सिर्फ कोने में पंची मिलते हैं वह भी पॉपकॉन आइसक्रीम खाके गुटुलकु करते रहते हैं क्योंकि वह सीडी देख चुके हैं सिनेमा अप उनकी रोजी रोटी है और अपनी रोजी रोटी पे आज आए न तो मा कसम अपन नेमें बैंगे गाल पे थमाच च्छापा है धेटर वाला घलत नहीं है जो अपन्स लोग को टिकेट नहीं दिया चौर तो इधर यह अधूर डालो सब ठीक है सर जुन्दाबाइ जुन्दाबाइ तुम बहुत अच्छे हो मैंने तुम्हारी बहिसती की जबकि तुमने हमारी इज़त बचाई काश की मैंने अपने बेटी की परवरिश ऐसी ही की होती मुझे माफ कर दो विक्रांत सर्स्टूडेंट वो नहीं होता जो कॉलेज खतम करके डिगरी लेकर घर चला जाए बलकि वो होता है जो अपने साथियों का भरोसा जीते है वी अरॉल फैमिली सर्टूड हलो क्या सोच रही हो सोच रही हूँ कि तुम्हारे सस्पेंड होने पर सौरी बोलू या मेरी बेस्ट फ्रेंड की हेल्प करने के लिए थैंक्स बोलू मुझे समझ में नहीं आ रहा करने के कजन की एंगेजमेंट पार्टी है फ्लीज तुम दोनों जरूर आना अब ओके पूस्टर ठीक से चिपका दे तूदर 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 निकल रहे है यह पोस्टर ठीक से चिपका अबाई तूदर निकल रहे है कि चलो मुझे बहुत डर लग रहा है विक्रांद प्लीज मैं अंदर नहीं जाओंगी डरने की कोई बात नहीं है मौंदाड एकदम कूल है तुम मिलोगे तुम्हें पसंद आजाएंगे मैं हूना चलो हुआ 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 है दो और को आप आप अप हम में पहले किया विके हमभी साइश लम् हमभी फॉर्सं ताइए या यह थी तेड़ी इसे बहुत चाहता यह वी तुनों एक दूसरे को बहुत चाहते हो है ना अरे भाई उन्हें पर तो कुछ बोलने दो हां मॉझे यही कहना था तो मेरी बात भी ध्यान से सुन मैंने तुझे बड़े लाड़ प्यार से पाला है इसलिए होने वाली बहु से मेरी भी कुछ उम्मीदे हैं मॉम यह तुम्हारी उम्म मुझे कॉफी चाहिए शेखर को चाय चाहिए तुम पहले क्या करोगी पहले गैस अन करोंगी दूसरी पहली तुम कार से एक घने जंगल में जा रही हो बारिश बहुत तेज हो रही है और तुम्हारी कार में सिर्फ एक ही सीट पची है अब मैं और शेखर और विकरांद त जाते हैं तो इस कार में तुम किसे लिफ्ट दोगी कार में आप दोनों आ जाना मैं और विकरांद पैदल चलके आ जाएंगे तीसरी पहली मा भूख देखती है और बीवी पर्स देखती है फिर भी सास और बहु एक साथ खुशी से क्या देखती है टाइम सास बहु की सीरियल्स सुपब नेरी बात का बुरा मत मानना बेटी बीविया स्मार्ट नहों तो पती कंट्रोल में ही नहीं आते मेरे साथ चलो बेटा थेरा सेलेक्षन तो बहुत खुब है लडगी बहुत ही सुन्दर है अनका यह कैसे गिरा इसे वहां रखने के लिए बना किया था ना देखो बच्ची को चोट लग जाती तो मॉम मैं अनका को घर शोड़ कर आता हूं ठीक है बेटा संभल कर जाना अनका यह जाता है अनका यह जाता है एमेले की कंडिशन क्या है वेरी सीरियस सेर ऐसा लगता है यह बहुत बड़ी साजिश है इस जहर का असर बहुत खतरनाक है और इस जहर का नाम है एनफ्रैक्स शहर में हाई अलट जारी कर दो होता है तू बिल्कुल टेंशन मतले उस लड़के की सारी डीटेल्स मुझे दे दे मेरे आदमी जाकर उसका जूस निकाल देंगे अब तू मुंबई जा यह डॉक्यूमेंट्स ले जा इस फाइल में रखकर इन्हें संभाल कर ले जा बाखी मैं देख लूंगा वापस आने तक वो लड़का मर जाना चाहिए बापरे मुंबई में कोई कांड न कर दे अरे दादी धीरे धीरे सीड़ें चड़िये ना टेंचन मत लीजे भगवान भागे नहीं जा रहे हैं इसलिए मंदिरों में भीड काम होती है और पवर कलबों में जादा होती है चलो चल्दी वरना भगवान कलब चले जाएंगे पंडिचे अंगा नाम से पुझा देजिए यहां क्या कर रहे है बेटी बीच में पुझा नहीं छोड़ते चल अपने बेटे का नाम लीजिए दादी मैं अभी आती हूं यहीं रुकिएगा ठीक है कहां जा रही है पंडित जी हाँ बेटी आपने अभी जो पूझा करवाई वो कौन सी पूझा थी यह पूझा नहीं पिंडदान था बेटी ओ अपने बुजर्गों के लेकर आया होगा नहीं बेटी वो अपने एकलोते बेटे विक्रांद का पिंडदान करने यहां आये थे क्या चालन बताई का नहीं बताई करा बताई करा बता ट्रहां करा बताई बुट क्या बात है अधिंध रांग मैं तुमसे कुछ पूछूँगी तो तुम सच सच पताओगे हाँ पूछा क्या अंकल अंटी तुम्हारे सगे माबाप है विखरात नहीं आनका मतलब कुम के मेले में वो दोनों खो गए थे मैंने उन दोनों को मेले में रोते हुए देखा तो उठा कर अपने घर लिकर आया विक्रांद विक्रांद स्टॉपिट विक्रांद प्लीज मैं तुमसे सीरिस सवाल पूछ रही हूँ और तुम मजाक कर रहे हो मजाक मैंने तुम कर रही हो ये कैसा बेवकुफी भरा सवाल है करीब एक घंटे पहले मैंने अंकल और अंटी को बाला जी मंदर में देखा उन्होंने उन्होंने तुम्हारा पेंड दान किया हेई, आई यू मैड़? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या? दिमाग मेरा खराब नहीं है, तुम्हारा खराब है उनकी प्यार में तुम अंधे हो गये हो मुझे तो तभी शक हो गया था जब वो गमला गिरा था तुम्हारी मा इंसान नहीं है वो जादो करनी है दुबारा अपनी सुबान से ऐसी बात मत कहना वो मिरे लिए देवता है, मुझे जान से ज्यादा प्यारे है और मैं अनगा प्लीज जरा ठंडे दिमाग से सोचो अगर वो मंदिर जाएंगे तो मुझे बताएंगे ना और वो मेरा पिंट दान क्यूं करेंगे सुनने में ही अजीब लगता है शायद तुम्हें घलत फहमी हुई है कहीं तो कुछ गडबड जरूर है मेरी बात ध्यान से सुनने के लिए थैंक यू एक बात याद रखना मेरा दिमाग खराब नहीं है मेरी आँखे दोका नहीं कहा सकती मैं जूटी नहीं हूं और ये बात भगवान भी जानता है क्या बात है बड़ी जल्दी आ गया तू तो अपने दोस्त के यहां जाने वाला था ना हाँ पर मैं घर आया था आप लोग घर पर ही नहीं थे कहीं गये थे क्या वो तेरे डाड़ी की दोस्त शर्मा जी का एक्सिडेंट हो गया था हम उन्हें देखने हॉस्पिटल गये थे ऐसा एक्सिडेंट देखकर तो माकेट जाने में भी डर लगता है अच्छा क्या हुआ था शर्मा जी की टांग टूटके थी तो उन्हें प्लास्टर चढ़ाया है एक महीने तक वो चल नहीं सकते यह सब छोड़ अपने डाड़ी को बुला ले मैं तुम दोनों के लिए खाना लगा दे थी हूं सॉरी यार मैं आज नहीं आ सकता अरे पताय तो था कि मुझे अपने बेटे के साथ कुछ समय बिताना है तो कल मिलते हैं न ओके बेटा तुम कब आए तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं आज सुभे आप कहां गए थे वो मेरे दोस्त शर्मा जी है न उनका एक्सेलेंट हो गया था तो मैं और ममी हॉस्पिटल गए थे ज्यादा नहीं बस हाथ में एक हैरलाइन फ्रक्चर आया है वो ठीक हो जाएंगे अ आप जाएंगे मैं आता है चल्दी आजाना ओके पर आप आता है अप जाएंगे से 1,2,2,1,1,1,2,1,1,1,1,1,2,1,1,1,1,2,1,2,1,2,1,1,2,1,2,1,1,2,1,2,1,1,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,1,2,1,1,2,1,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,2,1,1,2,1,1,2,1,1,2,1,2,1,2,1,2,2,1, to the movie, भene, the movie, jeff & uain, 3,1,1,2,1,2 अब मैं वापस आ रहा हूं मेरा काम हुआ मुझे याद है टिंकू ठीक है रोज दीन बादाम खाता हूं भूलना मत है रुक रुक लापता है दस लाग का इनाम भी है समझ गया ये दस लाग तो मेरे हमें कुछ ने करिदना है सर मैं कुछ बेचने नहीं आया हूं तो फिर क्यों आयों ये फोटो मेरे मॉम डाड की है इस फोटो के पीछे जो सीरियल नंबर लिखा है उससे फोटो की डेट और देखो बाबा स्टूडियो बंद की हुए मुझे दस साल हो गया उस समय के कोई इं कि तो ने मुझे फोन किया था हां कि अंदर आजा ये लो सर पुछों बताओ क्या पुछना चाहते हो इस फोटो की डीटेल्स बता दीजे लेकिन कम से कम उनकी शादी का साल तो बता दो मैं पैदा हुआ था 1995 में तो 94 या 93 की फोटो होगी मैं डूडने की कोशिश करता हूं तुम बैठो चल बता का मिलेगा वो पर तुम को नो और तुम है उससे ऐसा क्या चाहिए जिसके दूगे एक खोखा एक खोखा ये दिमाग कताई मत कर ये बता वो किदे रहे उसका नाम क्या है उसका नाम विक्रांथ है वाई वो हमें मिल गया है वो मिल गया है वो मिल गया है मार डालो उसे सच सच बोल कौन है तुम इनके साथ तेरा क्या रिष्टा है ये दोनों मेरे मॉम डाड है सर आप चाहिता मेरा ड्राइविंग लाइसेंस देख लीजिए कहां से बनवाए नकली लाइसेंस हां नकली लाइसेंस और नहीं तो क्या इने तुम अपने माबाप कह रहे हो तुमने का तुम 1995 में पैदा तो मैंने उनकी शादी की फोट्र 1997 में कैसे खीची तो क्या तुम अपने माबाप की शादी के तो साल पहले पैदा हो गये ये तुमारे माबाप है ही नहीं शराफसे चले जाओ तो मैं तुम्हें पुलिस के हवाले कर दूँगा निकलो दूसरों की जमीन जाजदात हडपने वाले तेरे जैसे नाटिक पास लॉंडे मैंने बहुत देखे हैं चले निकल यहां से बड़ी दीर लगा दी इस त्याने में आंटी विकरांद घर पे हैं विकरांद तो विकरांद घर पर नहीं है आप लोग जा सकते हैं यह तुम लोग क्या कर रहा हूं बोल विकरांद कहा है बोल से थाम लुट ब्राव लुटल हुआ एए हाय हुआ ुआ हुआ हropri कि अबरले से कि kto तू आँ पीढकर अ... कि अबर नो हुआ जब्सृ पाला झाँ आप की खार बुर्ट कि ची जुड Cons स की अबर कर प्ख़ पर डूँख। यह? प्वं? प्वं प्वं? प्वं.. प्वंत प्वंत एंटचिया और एक महते पादेस पहले मुझे तुझे एक साच बताना है वह आप dep statements इंख्षास में नहीं मेरे पास हुआरी जिन्धम सगा नहीं है, यह जूट है ते देशे 오늘गे इस भगाऑ से तुरब चाओ प्लीज बेटा मेरी बात बानो तो है बात में सब पता चलेगा जलती से भाग जाओ मैं आपको छोड़ कर नहीं जाओंगा दैट रव्यों बेटा रव्यों डव्यों जब प्रथ, यहीं बीन अवald जिल्गा बेटन तुड़ा पत्रव मेरा ए हुख जोग भाउ eggs जा लीत रहा हुख? लें जारी नारी? प्पर ऀारी? कुष इसा है? अब जारी? झाल अख़ो रख़ो वोगो वोगो रख़ा वोगो वोगो और रेल वोगो वोगो पज़ जिआानी अबे में इंसक झाल digitalि को झाल न.." में पेर्व में रचक घख् में जबाद कुछ अरacking अरिका कंट क्या एंपॉसिबल अभी कुछ घंटे पहले मदुर्वाड़ा के घर में एक मास मडर की देग कात करने पुलीज गई थी वहां उन्हें एक बॉड़ी मिली जिस पर जे का सिंबल बना हुआ था यह अंसारी की बॉड़ी थी उन्हेंने कंफर्म करके मुझे पता है अंसारी की डेड़ बॉड़ी वहां मिली अंसारी जहांगीर का दाहिना हाथ था और उस पर इंटरपोल ने रेड़ कॉन नोटिस भी जारी किया था अच्छा यह बताई उसेरिया का इंस्पेक्टर कौन है एक लोकेशन चार गोली के घाव छे डेड़ बॉड़ी आठ घाव चाकू के इन सारी वारतत का इकलोता सबुचक यह सिर का बाल इतो आपी का बालर आता सर मेरा है जी साप तेरे को कैसे महलूम आपका बाल दिन जिन शफिद हो रहा है कलर कालर कहीं लहीं करतें안 है क्या जी सर सर इस केस को हैंडल करने के लिए हैदराबाद से एनाई अफसर आए हैं आप से ये केस वो समा लेंगे मेरे रहते स्पेशल पुलिस क्या करेगी अच्छा कितनी देर में आगा सर ये केस तुम देख रहे हो ना मुझसे ज्यादा बेश्ट और कोई नहीं है सर इस केस के बारे में तुम्हारा क्या कहना है कोई सुराग मिला तुम्हें सर पत्थर को भी निचोड़कर पानी निकल लेता हूं मैं ये केस तो मेरी लिए हलुआ आपसी लड़ाई का मामला है 15 लोगों ने आकरपूरी फैमिली को मार डाला दो तीन महिनों में पकड़े जाएंगे यहां पंद्रा लोग नहीं आये थे बस चार या पांच लोग थे इस फैमिली से एक मेंबर गायब है पहले उसे खोजो यह खोली किसी सीनेमा के सेट जैसा लगता है सिर पूरा का पूरा मैडल से भरा हुआ है कराटे में ब्लैक बेल्ट बॉक्सिंग का डिस्ट्रिक्ट चैम्पियन घर के हर हिस्से में चुपाए गए एक दो हतियार जैसे उन्हें पहले से मालूम था कि यह हमला होगा इन घर वालों का रहन सहन इस घर की बनावट से मेल नहीं खाता कुछ तो कड़वड है टकी गाई यह मामूली आदमी नहीं है कितना खून खराबा बोडीज को पोस्ट मॉर्टम के लिए बिश दो और रिपोर्ट्स मेरे आफिस मेश वाओ ओ सर्थ तेरे साथ बहुत बुरा हुआ टिंकू मैं ही जिम्मेदार हूँ तेरी इस मात के लिए उसी दिन उसे मार दिया होता तो आज तु जिन्दा होता पर मैं उसे छोड़ूंगा नहीं मार डालूंगा उसे जान से मार डालूंगा उसे कौन है इधर का लोकल ये मिले पुरे देश की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार हूँ ले जाओ ये बॉड़ी ठीक है ले जाओ लेकिस पुलिस उसे ढूंड़े उससे पहले मेरे सामने उसे लेकर आओ पता नहीं तुम कौन हो मेरी जिंदगे में क्यों आया हो आखिर मेरी माबाप को इतनी बेरहमी से मारने की क्या वज़े थी और आज तक तुमने मुझे अपना असली रूप क्यों नहीं दिखाया कौन हो तुम और मैं कौन हूँ मेरा असली रूप ये है कि मैं तुम्हारा रखवाला हूँ 2400 घंटे तुम पर नज़र रखने वाला तुम्हारा नौकर हो जो मर गए वो तुम्हारे असली माबाप नहीं थे उनसे तुम्हारा खून का रिष्टा नहीं था जिस मालती देवी और चंदर शेखर को तुम अपना माबाप समझते हो पहले वो खतरनाक नकसर लीडर थे तुम चंदर शेखर के बेटे विक्रांत नहीं हो तुम्हारे पिता विक्रम सिन्हा प्रजापती है विक्रम सिन्हा प्रजापती नमस्कार मुंबई बंबलाष्ट के मुख्य अपरादी अयूब को उसके दो साथियों के साथ मुंबई पुलीस ने ग्रिफतार किया जैसा कि आप सब जानते हैं इस बंबलाष्ट में 2050 लोगों की मौत हुई थी अपरादियों को पूने के यरवाणा जेल में रखा गया है अयूब मुंबई के अंडरवर्ड डॉन जहांगीर का भाई है और यह माना जाता है कि उसके अपराद जगत का पारिज भी हमने उसे पबलिक के बीच में जाने से मना किया था मगर वो नहीं माना अब गया ने जेल जहांगीर भाई के इडियाने से पहले उसे बार निकालना होगा वरना अपनी खैर नहीं वो अपनी ससुराल में नहीं है सेंट्रल जेल में है पर कुछ तो करना होगा जब तक वो जेल से भागेंगे नहीं कोई कुछ नहीं कर सकता झाल झाल पार खंप झाल झाल यह भगोड़ों, इस तरफ, नेले में बड़ा वाला जुला देखा है, कितना उचा होता है, मचमन में बैठे होंगे, यह जेल भी वैसा ही है, अगर एक बार आ गए, तो हमारे कहने पर ही जाओगे, यहां से भागना मत, वरना मारे जाओगे, यहां रहे, सरेंडर कर दो, वरना सारा बारूज सीने में उतार दूँगा, है, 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 पास मता ना, पंदू निशे भेक, बना कर्दन काटू गाटकी, मेरी परवा मत किये, सर, इसका चेल से भागना बहुत खतरनाक है, आप शूट कीजे, शेकर, तुम ठीक हो न, जी, इन्हें हास्पेटल ले जाओ, शेकर, आप उसकी जिंता मत किजे, मैं समाल लूँगा, तैंक य। तैंक य। सो मच सर, होम मिनिस्टर, आप मामली आदमी नहीं है, सर, आपने उस बुचिम को तो आराम से मार दिया, लेकिन याद रहे, इस से आपकी दुश्मनी उस जहांगीर से हो गई है, आप पुलीस वाले इसले बच जाएंगे, अगर उन्हें वो नेक्स लाइट मिल गया, तो वो उसे नहीं छोड़ेंग ओ, तो तुम ही शेकर हो? मैटम, जब मैं एक लड़का था तब एक खूनी की तरह जेलाया था, इन्होंने मुझे जिन्दगी जीने के लिए सही रास्ता दिखाया, और एक जिम्मेदार आदमी बनाया, ये मेरे मालिक है, और मैं इनका सेवक, ये, बहुत बोल रहा है, हमने सोचा था आप तो नहीं जिन्दगी जीने का मौका दिया है, हम आपका ये कर्स कैसे चुकाएंगे, इस बच्चे को पढ़ा लिखा कर अच्छी जिन्दगी दीजे, इतना ही काफी है, कल मेरे बच्चे का बर्थडे है, तुम लोग बहुत दूर जा रहे हो, पता नहीं हम कब मिल पाएंगे, जाने से पहले मेरे बच्चे की सालगिरा पर आईएगा, रहने दीजे सर, ये खुशी के पहला आप अपने परिवार के साथ गुजारिए, शेकर, यॉर अलसो माइ फैमिली, तुम मेरे भाई जैसे हो, तुम्हें आना है बस, सर्प्राइज, सर्प्राइज, दस दिन के लिए, सिर्फ दस दिन के लिए, हम बाहर क्या चले गए, तुने हमें इतना बड़ा सर्प्राइज दे दिया, हमारा नाम सुनकर, हर तरफ हर कम मच जाता है, पूरी दुनिया डर से कापती है, लाखों लोग हमें नीम्द में भी सलाम करते हैं, इसके बाद भी हम अपने इकलोते भाई को मौट से नहीं पचापाए, उन्होंने तुझे कुट्टे की तरह मौट के घाट उतार दिया, हमें खबर किये भी ना, इसे जेल से बाहर निकालने के प्लान को, किस ने अंजाम दिया था, कौन है वो, कौन है वो, सर्प्राइज, हमारे भाईर के हत्यारे का कटा हुआ सल, हमें कल सुमें तक यहां चाहिए, कौन लेकर आएगा, मैं लेकर आउंगा, उसका सर मैं ला कर दूँगा अबाजान, चाचू के कातिल को तो मैं ही मारूंगा, शाबाश बेटा, शेर का बेटा शेर ही होता है, जाओ उसके घर की खुशियों को मातम में बदल दो, जाओ बेटा, फकर से करो, जाओ, जाओ झाल, जा झाल, जाओ पुशच, कहा झाल, जाओ झाल, और एंड़ाद को तो, जाओ उसके खुश्यूच, को वी ईपके लिएवापफे।, इह खुश्यूच, कैन लेकर सर वासे माराईंगा, जाओ खुश Lewis, जाओ. जाओ बेटाव जाएकरा बेटाएक 30- मैडम, केख मर गया, साला यह क्या बोल गया ए रुग्जा क्या बोला तुने एड़क नखवन क्या बोला तुने क्या बोला तब सी कि गिक्न भुछ मिस्टर विकरम सिना उनकी बॉडी काफी जल चुकी है हालत बहुत खराब है क्या तुम मुझसे वादा करोगे कि तुम हमारी बच्चे को लड़ाई जगडों से दूर रखोगे वादा करो कि तुम्हारी इस पुर्बाने की कसम इस पर आज भी नहीं आने दोंगा कि शिद्धा कि विकरम सिना आपके लिए फोन सर्प्राइज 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 दिख्या की मच चुकाई तुने तेरी छोटी सी गोली का सिला तुझे ये मिला सर्प्राइज बेचारा बीवी से हाथ दो बैठा और अब तेरे बेटे की बारी है तेरा बेटा मेरे कपसे में उसे फासी पर लटकाऊंगा और तुझे जेल की सलाकों के पीछे डालोगा जिंदगी भर तुझे वहां ना सड़ाया तो मेरा नाम विकरम सिना नहीं जांगेर अरे मैं हूँ घना जंगल और तु एक घास का तिन का जंगल घना क्यों ना हो एक छोटी माचिस की तिलियों से भस्म कर देती है अगर तुझ में हिम्मत है तो हमारे बेटे को चू के दिखा तेरे विनाश की घड़ी शुरू होती है गिंती शुरू करते है टिक टाक टिक अरे जा सर यह आपको क्या हो गया है आपका एक छोड़ा सा बच्चा भी है आप इसके बारे में तो सोचिए शेखर तुम्हारा बेटा मरा नहीं है आज से ये तुम्हारा बेटा है आज के बाद इससे मेरा कोई रिष्टा नहीं सुभाश तुम्हारी मदद करेगा अब तुम लोग जाओ अब जाओ ना सुभाश बुलिए सर इनका ख्याल है जी सर केस की सारी बहस सुनने के बाद और सारे सबूतों को मद्दे निजर रखते हुए कोड का फैसला ये है कि इकबाल को बाइज़त बरी किया जाए साथ ही अदालत पुलिस को ये सलाह देती है कि मासूम इकबाल पर केस खत्व करके असली मुझरिम को कोड के सामने पेश किया जाए सारी सर करंग कर एकक कर देदी कर देजाए सारी सर सारी सर सार्थ सार कर दो कर दो भाई हमने हर जगा खोजा और हमें बस ये फोटो मिली है लेकिन बच्चे का कुछ भी पता नहीं चला तो पता करो खोशते रहो शहर के हर इट में खोजो मुल्क के हर कोने में खोजो हमें वो चाहिए हमारे बेटे और भाई के रोह को तभी सुकुन मिलेगा जब उस बच्चे का खोन बहेगा खोजो उसे आज 18 साल के बाद भी उसकी आग नहीं बुझी वो तुम्हें आज भी ढूंड रहा है तुम्हारे बच्चपन के फोटो पर उसने तुम्हारे जवानी का चहरा बनाया और पूरे देश में तुम्हें ढूंड रहा है जिससे भी तुम्हारी शकल मिलती है उसे मार डाला वो तुम्हें ढूंड लेगा यह पासपोर्ट रख लो इसके अंदर चार देशों की वीजा लगे हुए और वो ATM कार्ड्स जितना चाहे खर्च करो यह सब तुम्हारा पैसा है बेड़ा ऐसी जगह चले जाओ जहां तुम एकदम सेफ हो मेरी बात माल लो क्यों मैं भाग जाओ और अगर उसने ढून लिया तो फिर से भाग जाओ बार बार आखिर कब तक इन ही हाथों में मेरे माबापने दम तोड़ा है एक ही पल में उसने मेरी जिन्दगी तहस नहस कर दी मेरे डाड ने मुझे कायर नहीं बनाया है उन्होंने मुझे सिपाही लड़ना सिखाया है नहीं चोड़ूंगा कभी नहीं चोड़ूंगा मैं उनसे भागूंगा नहीं अब भागने की बारी उसकी है जब तक जिन्दा रहेगा पच्चताएगा कि उसने मुझसे दुश्मनी मोल ली मैं उसे दिखाओंगा एक बच्चा एटम बॉम कैसे बन सक कि अब जानता विक्रम से नहीं कौन थे नाहीं जानना चाहता हूँ मैं बस विक्रांत हो और मैं चंद्रशेकर पशुपती का बेटा हूँ विक्रांथ उससे बतला लेने के लिए सपने में भी मत सोच तु भागजा बेटा आपने मुझे बच्पन से देखा है आपने सिर्फ एक वादे के लिए इतने साल बिता दिये पूरी जिंदगी मेरी हिफाज़त की फिर भी आप मुझे समझ नहीं पाए आप चाहते हैं मैं डर के भाग जाओ इतने सालों तक वो चुहे की तरह बिल में छुपा बैटा था इसलिए कोई उसे खोच नहीं पाए लेकिन अब उसे मेरे लिए बाहर आना पड़ेगा और वो आएगा मैं उसके लिए जाल बिच्छाओंगा और अगर आपको लगता है कि मैं कोई बेवकूफी कर रहा हूँ तो ये लीजिए ये कार्ज उठाईए और शहर छोड़ कर जाईए वरना मेरा साथ दीजिए क्या मैं आपको चाचा बुलाओ बेटा मैं तुझे जहांगेर के पारे में सब बताऊंगा लेकिन तुम्हें और तुम्हारे दोस्तों को साथान रहना होगा वो इनसान नहीं है हैवान है वो छोड़ो मुझे ये कलब है छोड़ो मुझे सर्प्राइज तुमने हमारा काम आदाधूरा क्यों किया तुमने जो काम करने को कहा मैंने कर दिया है अब इससे जादा मैं नहीं करूँगा लेकिन तुमने वो नहीं किया जो हम चाहते थे जब उस बाउडर का सैंपल हमने हैदराबाद में इस्तिमाल किया तब उसने सौ लोगों को भी नई मारा हमें चाहिए ज्यादा खातरना ज्यादा जहरीला और ज्यादा ताकतवर एक हिंदूस्तानी होते हुए आतंकवादियों के लिए काम करते हो तुमें शर्म नहीं आती प्लीज, सर्प्राइज हिम, सर्प्राइज हिम और किस किस को सर्प्राइज चाहिए मत मरो, हमें मत मरो जैसा जहर कहोगे, हम वैसा ही जहर बना के देदेंगे तुम्हे वो क्या होगा? जैविक हतियारों में, वो सबसे खतरनाक होगा बुटॉलिनम टॉक्सिन वा, बुटॉलिनम टॉक्सिन, हमें वही चाहिए जहागीर खान, इसके बारे में तो आप सब जानते ही हैं दुनिया के दस most wanted criminals में से दूसरे नमबर पर है 1995 के सीरिल बॉंब ब्लास्ट में ये मुख्या रूपी था 1997 में जेल से भागते समय उसका भाई और उसके बाद उसका बेटा एक एकसिडेंट में मारा गया था और तभी से वो कानून की निगा से चिपचिप कर अपने अपराद के सामराज्य को पहला रहा है United States के Department of Treasury के Intelligence ने हमें ये बताया है कि इसने पाकिस्तान के किसी आतंकवादी ग्रूप से हाथ मिला लिया है इतने सालों से वो बहुत से देशों में छुपता रहा लेकिन हाल ही में उसे वाइजाग में देखा गया है वाईजाग में जो अंसारी मारा गया, क्या उसका जहागीर से कोई कनेक्शन है? बिलकुल है, इसके अलावा एक और अजीब कनेक्शन है, जहागीर के भाई को मारने वाले विक्रम सिनहा, जो एक दुरघटना में जहागीर के बेटे के साथ मारे गए थे उनका बेटा विक्रांथ, और हाल ही में वाईजाग में मारे गए चंदर शिखर और मालती देवी का बेटा विक्रांथ, दोनों एक ही है, जहागीर ने उस डड़के विक्रांथ को मारने के एरादे से ही वाईजाग में हमला करवाया, सब विक्रांथ की बाड़ी तो मिली नहीं, क्या उसका किड्नाप हो गया? नहीं, वो उतना सीधा है नहीं जितना हम सोचते हैं, टेक्नोलोजी का बहुत बड़ा जानकार है ये, हम नहीं जानते कि वो इस हमले से बच कैसे गया, पर हमारे पास सुबूत है कि किसी ने उसकी मदद की है, वाईजाग में हुए हमले की रात, उसके साथ एक आदमी जिसकी CCTV फोटो हाइदराबाद वाले टोलनाके पर मिली है, इसी लड़के को खोजने के लिए जहागीर और उसके आदमी जमीन आसमाने कर रहे हैं, ये हमारे लिए सही समय है, जहागीर को उसके बिल से निकालने के साथ साथ, इस लड़के को बचाना भी बहुत ज़रूरी अब हमारे सामने दो सवाल है, उस लड़के की मदद किसने की, और अब वो कहा है, उसे खोजो, इलाके को च्छान मारो, मिस्टर विठल, विक्रम सिनहा की जिन्दगी की सारी डिटेल मुझे चाहिए, ओके सर, आप सब तयार हैं, ये सर, सलाम वालेकुम जांगीर भै, वालेकुम अस्तलाम, हिंदुस्तान में आपके होने वाले उप्रेशन का, हमारा मुल्क बेता भी से इंतिजार करता है, लाले की जान तुम अभी तक उप्रेशन शुरू का ही कुनी किया, ये ऐसा वैसा उप्रेशन नहीं है, इसमें कमाल का ह यूज़ होगा, जब हम उस हतियार का इस्तिमाल करेंगे, तो दस, बीस या सो नहीं, बलकि लाखो लोग एक साथ मारे जाएंगे, सर्प्राइजिंग, हाहा, डॉक्टर खान, इधर आईए, ये जैवी खतियार है, एक रसायनिक खतियार, गन और बम से लड़ने की बजाए, बैक्टीरिया और वाइरस ज्यादा खतिरना खतियार है, जिससे एक साथ लाखों लोग खतम हो सकते हैं, और इसका नाम है बॉटुलीनम टॉक्सिन, इसके सिर्फ एक ग्राम से 10 से 15 लाख लोगों को एक साथ मारा जा सकता है, ये ओप्रेशन हमें इतना सभाब देगा, कि जन्नत के सारे रास्ते हमारे लिए खुल जाएंगे, शापास जांगीर भाई, तुम्हारी वज़ा से हम खुदा के सामने सरफ़कर से उठा सकते हैं, हम तुम से दस दीन में हिंदुस्तान में आके मिलेगा भाई, खुदा हाफिज, मैंने तुम्हें बहुत मिस किया, आप रीली मिस्ट यू, तुने तो हमारे फोन फिकपा दिये, अब क्या करें? अब से हम ये यूज़ करेंगे, हो सकता है हमारे फोन स्टाप्ट हो, बहुत संभल कर रहना होगा, अब तुम क्या करने वाले हो? शिकार, मैं शिकार करने वाला हूँ, मैं उस वहशी दरिंदे को उसकी मान से खीच कर बाहर लाना चाहता हूँ, तभी मेरे माबाप की आत्मा को शांती मिलेगी, मेरी बात मानो अनगा, ये जगह सेफ नहीं है, अपने माबाप के पास लौट जाओ, तुम अपनी जान क्यों खत्रे में डाल रही हो, जब तुम मेरे साथ हो विक्रांद, तो मुझे खत्रा छूबी नहीं सकता, अब जीना हो या मरना, सब तुम्हारे साथ, तुम से दूर हाथ है, इक पड़ भी नहीं ची पाऊँगी मैं, हाह, हमारा है त्राबाद, क्या खुश्मू है इस मिटि में, मुह, हाह,ाह,ाह,ा, उपर वाले के सामने किसी की नहीं चलती हमने सारी दुनिया चान मारी पर उसने हमें कहीं और न भेज कर इन दो खास कामों के लिए हैदराबाद की जमीन अता कि अवल अपना ओप्रेशन शुरू करना होगा भी दूसरा माफ कर दो भाई माफ कर दो मेरे जंगुल में एक बार आने के बाद कोई भी पचल नहीं पाया भाई ये साला पहले बार हुआ है कोई तो उसके साथ है, भाई, कोई तो है, एक मौका और दो, भाई, क्या कर लोगे? मार्केट के सारे मवालियों को जमा करके उसे ढूंड निकालूँगा, वो पिल्ला चाहे किसी भी कोने में छुपा हो, उसे ढूंड कर आपके कटमों में फेग दूगा, भाई, तो तुम हमें सर्फ्राइज करोगे? यही आपका घर है, आप लोगों के पास बस दस दिन का टाइम है, फिर हम आपका हर सैंपल टेस्ट करेंगे, और उससे मिनिमम एक हजार लोग मरने चाहिए, तभी आप लोग घर जा पाएंगे? जहांगेर, पिछले 15 सालों से वो कहीं नहीं दिखा है, फिर भी हर देश में उसके आदमियों का जाल पहला हुआ है, अपने आदमियों के जरिये उसने हर जगा धहशत पहला रखी, उनमें से एक है जो हैदराबाद में रहता है, रसूल, जमीन पर कबजा, घैर कानूनी हत जिस्म फरोशी, यही धन्दा है इसका, रसूल से मिलने के लिए काफी पापड बेलने पड़े, तब जाके मिला कौन है तुम लोगा, क्यों पकड़ा मेरे कूँ, जहांगेर की डीटेल्स, तुम तो ऐसे पूस्ता है, जैसे कोई गली का कुट्ता हो, तुम लोग कभी जहांगेर को देखा भी है, मैं बोलता है, प्लीज, प्लीज मेरे को मत मरो, उसके बारे में जो भी पता है, जब भी जहांगेर को काम होता है, तब ही वो खबर पहुचाता है, खबर कौन लाता है और वो कहां मिलेगा, भीकु भाई, जहांगेर भाई का खास आत्मी, नेक्स्ट मीटिंग कहा है, भोल, मताता है याद, शुकरवार को मोंडा मार्किट आएगा, उसके लाभा हम कुछ नहीं जानता, जब तक वो नहीं मिलेगा, मैं यहीं धर ना दूँगा, एनाये वालों की निगाह तुम पर है, अपने भाई के हत्यारे को जब तक मार न दूँ, मैं कहीं नहीं जाओंगा, ज कर दूटिस दे हैं कि लेगा, इहीं को झा हँ तक जाओंगा, पी जँ़मेले सकते हो ग Soup, जब तक माराा आफंगा, जब तक मैं कुछ जाओंगा, जब तक मारा एंगा हुआ को अ, जजय सस्कार, टक मैं कुछ ठक माराँ हम एंगा अब ये मुर्गी बक्रियों को किड्नाइप करना बंद कर दो, समझे तुम? क्यों? क्योंकि तुम्हारी मार्केट में कोई वैल्यू नहीं है बंदर क्या जाने है अद्रग का स्वाद येलो बॉस, तुम्हारा अगला शिकार थोड़ा रुको नहीं मॉन्डा मार्केट इस मैप के हिसाब से मार्केट के टोटल तीन रास्ते हैं अगर कोई एक इस उंची बिल्डिंग से बाकियों के साथ कॉड़निट करें तो तीनों एक एक रास्ते पर निगरा नहीं रख सकते हैं हमें बहुत कैफुली काम करना होगा किसी भी कीमत पर गलती नहीं होनी चाहिए इस बिल्डिंग पर बबलू नजर रखेगा एक्जिट ए पर मैं एक्जिट बी पर अनगा और एक्जिट सी पर चाचो वो किसी भी रास्ते से अंदर घुसे उसकी आने के बाद हमारे पास दस मिनिट होंगे उन दस मिनिटों में वो आँखों से गायब नहीं होना चाहिए हम सब फोन पर कॉन्फरेंस कॉल पर होंगे पुलीस भी हमारे पीछे पड़ी है सो वी शुद बी वेरी केरफू सुन बबलू तुझे कोई दिख रहा है क्या अभी तक नहीं दिखा मुझे अनगा, चाचा आप दोनों रेडी है ना आम रेडी, इस एंट्रिंस को मैं संभाल लूगी मुझे ऐसा लगता है कि वो कली से आएगा एक बात का खयाल रहे, वो यहीं पर आएगा तुम इस नहीं होना चाहिए डियान रखना गाइस, एंटर दर्राकन अई यूशो मुझे कुछ शक हो रहा है यार एंट्रेंस भी अनगा मुझे का पीछा करो अनगा उसका चेहरा देखकर कंफर्म करो अनगा उसका चेहरा देखकर कंफर्म करो विक्रांथ, वो भीको है वो वही है ग्यान से सुनो, उसका पीछा करती रहूँ चाचो, अनगा के पास जाएए गाइस, वी शुड़ नॉट लूज है पब्ल, जल्दी से बाइक निकाल कर यहां पर आजाए हाँ, ठीक है, अभी आता हूँ चाचो, चाहे जो हो जाएए, वो हाथ से निकलना नहीं चाहिए तुम फेक्र मत करो एक्स्क्यूज मी लाइटर है क्या जाएए जाचू, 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 आपको कुछ नहीं होगा जाचू हाँ, बोल, वेके, वेकी, होस्पिटल से अंकal का सामान ले ले लेकिन उनका फोन गायाब हो गया, तुने ठीक से चेक किया था, आ किया, लेकिन, शायद मार्केट में गरिया होगा, मार्केट में गिरा? जब तक मैंना बुलाओं बाहर में दाना कर लाओं थ्राइं में दाना स्थम्राइं ये निक दुब रिध रिध खाओ वाँ रीक्त कर दो अ अन्नोन नंबर? हेई, फोन क्यों नहीं उठा रहा, दारूपी के सो गया था, क्या? वो सोया नहीं है जहांगेर, मैंने उसे सुला दिया सुप्राइस्ट मुझे तो पहचान ही लिया होगा तुन्हे विक्रांत, जहांगेर खान का जानी तुष्मन वा, क्या सर्प्राइस है तु तो अपने बाप का भी बाप निकला तेरे बाप ने अठारा साल पहले जो अकाउंट खोला था, वो तेरी मौट से बंद होगा उस अकाउंट का बैलन्स सेटी करना है मुझे, और वो तेरी मौट से ही होगा अभी नन्ना बच्चा है तू, अपनी जान बच्चाने की कोशिश कर बच्चे, भाग जा भाग जा ए जांगेर, मुझे कोई स्कूल जाने वाला बच्चा मत समझना, मेरे पिता ने खत्रों से खेलने के लिए मुझे बच्चपन से तयार किया Your time starts now अपनी उल्टी किंती शुरू कर दे, टेक, टॉक, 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 टॉक उसके मुँ में जी पीएस क्यों डाला? अब उसकी हर हरकत पर हमारी नजर दोगी यस सर, तुम्हे अभी केरल जाना है, तुम्हेरे इंस्ट्रक्शन्स फॉलो करना, ओके? ओग सर, गुड लग एक हफते के अंदर ही, हम अपनी मंजिल तक पहुँच जाएंगे, अब और ज्यादा होशयार रहनी की ज़रुवत है, हिनाय, CID, टास्क फोर्स, आर्मी, सब लोग हमें ढून रहे हैं, इन सब से हमें बचना है, हमारे पाकिस्तान के जिहादियों के लीडर्स को, यहां पा सुर्प्राइस तो कमाल है, इतने सानों से सिर्फ एक काम के लीडे तुम्हें पालते रहे हम, वो छोटा पच्चा है, जिसकी मूझ पर पाल भी नहीं आए है, उस बच्चे को तुमने भागने दिया, इस गलती की सिर्फ एक ही ससा है, यह सर्प्राइस तू मुझे भी अपना दो, और अब आंथोनी को खबर कर दो, कमान आंथोनी बंचारा हिल्स ये कौन सी जगह है यार? बापरे, चा जगह है, फूट जंगल है क्या? वो मुटा नक्सलेट था? जीपीएस तो हमें यही जगह दिखा रहा है, कुछ तो गड़बड है चल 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 कोई आ रहा है चल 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 इतनी सुनसान जगह में वो लो पहरा है इसका मतलब जहांगेर अंदर ही है मेरे वापस आने तक मैंन में ही रहना टेक है? हाँ टेक है? गेट खोलो अलाम वाले कुम भाई वेलकम तो इंदरस्तान जागेर भाई लाले की जाद दिल खुश कर दिया पूरे दुनिया में फैला हमारा जहादी लोग तुमारी तरफ देखते है हर कोई तुमारे आउपरेशन के बारे में बात करता है चुक्रिया भाई चुक्रिया ठीक एक हफते बाद वो बायो केमिकल गैस बनके तयार हो जाएगी और उसका इस्तिमाल होते ही यह हिंदुस्तान कब्रिस्तान बन जाएगा आप लोगों की खुशियां और बढ़ाने की खातिर हमने दो बॉलिवूड स्टार्स को बुलाया है बॉलिवूड स्टार्स हमारी तरफ से सर्प्राइज हमें यहां से निकलना होगा मैं सब बात में बताऊंगा चलो अरे बापरे यह क्या पुलीस और सरकार क्या कर रही है इस सब में उनके भी कुछ आद्मियों का हाथ होगा सिर्फ चार दिनों के अंदर वो एक केमिकल वेपन बनाकर उसे इस्तमाल करने का प्लान बना रहा है पुलीस को बताने से भी कोई फाइदा नहीं होगा उनका कोई खबरी हमारा प्लान जहां गरे तक पहुंचा देगा मैं तो सिर्फ अपने माबाब की मौत का बदला लेना चाहता था पर इसके इस खतरनाक प्लान से पता नहीं कितने सारे बच्चे अनाथ हो जाएंगे मैं उसे बिलकुल नहीं छोड़ूँगा लेकिन उस वहशी को रोकने के लिए हमें सपोर्ट चाहिए है चाचो ने हमें कुछ काड्स दिये थे ये ले बैंक मेनेजर का काड्स हो सकता ये हमारी मदद करें ठीक है मैं बैंक जाकर मैनेजर से मिलता हूँ शायद वो हमारी मद बैंक गया है सर मैं भी निकलता हूँ वहां के थाना इन चार्ज को भी बुलाओ जो कहा था वो याद है जो कहा था वो याद है घुस के क्या कहोगे हैं सब बोलोगे और मैं बोस घुसते ही सीजी टीवी कामेरा तोट डालूँगा और उसके बाद मैंनेजर को भी पकड़ लूँगा एक जैक्ली अगर यह ठीक से किया तो लाइफ टाइम सेटलमेंट्स आगे बढ़ो अरे इधर आपस यह लाइन में क्यों खड़े हो हम क्या यहां नए पाट्स और दोहजार के नोट लेने आएं बॉस अभी बैंक मैंजर अपने कैबिन में गया है तो हमने सोचा टाइम वेस्ट क्यों करें क्रेट कार एपलाई कर देते हैं सीसी टीवी कमरा बहुत दुखपर लगा था इसलिए तोड़ नहीं पाया ममा एंसर जलो सब लोग जमीन पर लेट जाओ तुम क्यों लेट गए आपने ही तो लेटने को गहा अरे मेरा मतलब वो नहीं था जिन लोगों ने अतना मूढ़काए वो खड़े हो जाए ओ हमको नहीं लेटना था तुम लोग खड़े क्यों हो गया है और तो जिन के पास गन है वो खड़े होजाए तुम्हारे के कमर में दर्ध है आप इस बुढ़ा पे मैं कैसे चलाओगे का था बैंक लूटने वाले चोरों को कहा था अब तुम क्यों खड़े हो गया सब मिलकर इस बच्चे की जान लोगे क्या कौन तुम ली बाली का बाली हों सर वो अंदर है सर अंदर चलो बॉस उसने आपका गाल कुन सहलाया बता ता पकड़ा इसे सहलाया नहीं यहां की मक्खी उड़ाई है यहां तो चोर लुटेरों की लाइन लगी हुई है सर नहीं विक्रांथ बहार आजाओ हमसे डरो मत हमें सब मालूम है हम तुम्हे बचाने आए हैं विक्रांथ मेरी बात मानो बहार आजाओ पुलिस तुम्हारी दिश्मन नहीं है, तुम्हारी दोस्त है, प्लीज भरोसा करो, कैसे भरोसा करो, मैं चाहता तो तुम्हें पकड़ सकता था, और तुम्हें कुछ बात करनी है, प्लीज बहर आजाओ, बताइए, क्या चाहिए आपको, क्यूं पकड़ कर लाएं मुझे यहाँ? उस रोज तुम्हें किसने बचाया, अब तक कहां रहें, और क्या किया, तुम्हारा प्लान क्या है, ये सब नहीं पूछूँगा, लेकिन तुम्हारी जिन्दगी अब खत्रे में है, तुम्हें हमारी सिक्यूरिटी की जरुरत है, मुझे security क्यों? जब मेरे माबाप मर गए तब कहां थी आपकी security? मैं अपनी हिफाज़त खुद कर सकता हूँ. इस काबिल हूँ. मुझे जाने दीजिये. तुम्हें नहीं जाने दूँगा. अकेले बदला लेने का खयाल अपने दिमाग से निकाल दो. सर, आपका फोन. हाँ, बताओ विठल. आपका अंडाजा सहीता, सर. अच्छा, ऐसा? ओके. कहां है वो? मुझे वो लड़का चाहिए. कहां छुपा रखाया है उसे? देखिए, आपको बार-बार बताया है, कानून लगू करने का तरीखा होता है. ओफिसर, जिस कानून की तुम बात कर रहे हो, मैं ही उस कानून को बनाता हूँ. रूल मेकर भी मैं हूँ और रूल ब्रेकर भी. मुझे कानून मत सिखा, उसे मेरे सामने लाओ. आखरी बार समझा रहा हूँ, पुलिस के काम में दखल मत दो. ये फोन तेरे लिए है, जा जाकर उठा. अलो, गुड़ाफरनून सर्थ. ओके सर्थ. सिर्फ तस मिनट मिलेंगे तुम्हें. इसे कहते हैं कानून. मैंने आपके भाई को नहीं मारा. जानता हूँ. मेरे भाई को मारने वाले ही तुम्हारे माबाप के कातिल हैं, ये भी जानता हूँ. और अगर वो मेरे हाथ से बच गए, तो तुम उन कमीनों को मत छोड़ना. चुन-चुन कर मारना उन्हें. उसके बदले में तुम जो भी चाहो, मैं तुम्हें दूँगा. मैं जो भी कहूँगा वो आप करेंगे. मेरी जबान है मेरी गैरंटी. ए, अपनी अपनी बंदू के भेंग दो, वरना ये M.L.A. जान से जाएगा. कोई बाहु बली मत बनना, अपनी बंदू के भेंग दो भाया, देश के सेवक को मरवाओगे. विक्रांट, M.L.A. को छोड़ दो, तुम्हारी भलाई इसी में है. मुझे अपनी भलाई की चिंता नहीं है. अधिया मेरा शक सही निकला मेरे आदमी ने बताया उस फार्म हाउस पे तुम्हारे पिछले कई सालों से छुपे हुए थे अधिया उसके वहां पहुचने से पहले ही वह वहां से भाग निकले ये सारी नकली कहानिया किसी बच्चे को सुना ना वो सुनकर खुश हो जाएगा बिल्कुल एक मुव ए सुना नहीं मुव विकरांथ विकरांथ कर दो खुश हो एक करना तूम हालो अरे विक्टी कहा है तू? अलमस्स तरे घर के पास हूँ क्या हुआ? तू ठीक तो है ना? कोई मुझे गोली वार के अन्नगा को ले गया वत ओ माइ गॉट मैं अभी वहां था। मेरी चिंता मत करा है मोई के तू जा और अन्नगा को बचा कि पीछे जाता हूं तो अपना काल रख बुला अपने दिवाने को कहां है वो अगर वो आ गया ना तो तू मरेगा उसका बाप भी आ जाए ना तो मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकता अपना ऴॉटा सकता बेक्रा के घएपना लचW अपना अपना माइल यजर को लť मी भीさい कि रे ले जाए ओग में कि रिह जाल करेक्ला बिबना नास्ठर ऐर घ्लिध्छित वडं़ में माइल के थाप जाना । यह ब बढ़िस्ट आप क्वान? आप क्वान? अनगा, अई ओके? तुम्हें कुछ होआ तो नहीं न? चला, यहां से चलते हैं, चला. विक्रांद, जरा रुको तो, मुझे बचाने वाले वो हैं. जानना चाहते हो वो कौन है? वो तुम्हारे पिता है, विक्रम सिना. जनम देकर तो कोई भी बाप बन सकता है, लेकिन पिता कहलाने का हक सबको नहीं मिलता है. मेरे पिता मर चुके हैं, अनगा. चलो. मुझे लगा था तुम बहुत समझदार होंके, लेकिन अब ऐसा लगता है, जैसे तुमसे बड़ा बेवकूफ और कोई है ही नहीं. तुम मेरी बात क्यों नहीं समझ रही हो? जब मैं बोल भी नहीं पता था, तब मुझे छोड़ कर चले गए थे वो. और दुनिया को बेवकूफ बनाते रहे कि वो मर गए है. अपनी जान बचाने के लिए कहीं जाकर छिप गए थे. चुप हो जाओ विक्रांद, प्लीज अपनी बकवास बन करो. इस पूरी दुनिया में उनसे बहतर पिता कोई है ही नहीं. क्या कहा था? वो तुम्हें अनाज छोड़ गए. तुम्हारी जिन्दगी बचाने के लिए वो जिन्दा रहते हुई भी तुम्हारे पास नहीं आए. अगर उन दरिंदों को पता चल जाता कि तुम कहा हो, तो वो तुम्हें मार देते. इसलिए इतने सालों तक वो तुम्हें छोड़ कर कहीं दूर चले गए. एक पिता के ब तुम्हारे साथ थे. एक सीधे साधे कॉलेज में पढ़ाने वाले प्रोफेसर की बेटे थे तुम. तुमने कभी सोचा है कि उन्होंने तुम्हें ये लाइफसाइल कैसे दी? जो चाहा वो मिला ना, वो सब इनकी वज़ा से. हर बच्चे के लिए उसका पिता हीरो होता है. लेकिन तुम्हारे लिए तुम्हारा पिता विलिन है. दुनिया में कोई भी पिता अपनी बेटे को और क्या दे सकता है? तुम्हारे भविश्य के लिए, तुम्हारी अच्छी जिंदगी के लिए, उन्होंने क्या-क्या नहीं किया. तुम कम से कम इतना तो सोचो, कि इतने इस सालों से उन पर क्या बीति होगी पापा भले ही मैंने तुझे भश्पन से एक पिता की तरहा प्यार ना दिया हो भले ही मैंने तेरी परवरिश ना की हो लेकिन एक पिता की तरहा मैं तेरी हफाज़त करता रहा मुझे माफ कर दीजिये पापा मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई मैं इस पूरी हकीकत से अंजान था मेरे लिए आपने आपने अपनी पूरी जिन्दगी कुर्बान कर दी अगर मुझे सच का पता होता न तो मैं तुम्हारे लिए मैंने जो कुछ भी किया वो मेरा फर्स था लेकिन तुम्हारे साथ हमेशा मेरे आशिरवात रहे तुम जैसे रहना चाहते हो रहो जो करना चाहते हो करो मगर तुम्हारी सांसों से ही मेरी सांसे है इस बात को याद रखना यहां का मामला मैं समालता हूँ तुम जाओ बिटा अब तो मेरी सांसे भी आपकी जिन्दगी से जुड़ी हुई है इसलिए मैं भी आपके बताए रास्ते पर ही चलूँगा हम दोनों को अलग करने की कीमत उस जहांगीर को चुकानी पड़ीगी मैंने उसे देखा है वो इसी शेहर में है पापा क्या का मुझे बता वो का है उसके जिन्दगी को खतम करके मुझे सुकून मिलेगा पेटा नहीं पापा अब ही हम दोनों के बदले से भी कहीं बढ़कर है उसने आतकवादियों के साथ हाथ मिला लिया है और वो लाखों बेगुना लोगों को मारने का प्लान बना रहा है वो एक बहुत भयानक बायोलोजिकल लेपन इस्तमाल करने वाला है बस दो दिन का वाक्त है हमें उसे किसी भी तरह रोकना होगा वो शेहर के बाहर एक हवेली में काम कर रहा है अगर हमने उसे नहीं रोका तो तबाह ही आ जाएगी उसे रोकने का हथ्यार मेरे पास है यही सोच रहे हो ना कि इसका जांगिर से क्या रिष्टा है यह उसका गंदा खून है बापरे आपने इतने सालों से इसे पकड़ कर रखा था जानता था कि एक रोज जांगिर तुम्हें ढूंडी लेगा इसलिए इसे बचा के रखा अगर वो तुम्हें चुएगा तो अपने बेटे को खोएगा मेरे पास एक आइडिया है लेकिन पहले यहां से निकलना होगा ठीक है इस वाइरेस का सेंपल टेस्ट करने का वक्त आगया है बस अब हिंदुस्तान बन जाएगा कपरिस्तान इस वाइडिया है एसी बात है हमें आपका सपोर्ट चाहिए सर मेरी तरफ से तुमको पूरी छूट है बाद फाइलो में नहीं उलजनी चाहिए जाओ और उसे खत्म करो जाज पुमको अबसे लूट छितातान कि युमत करे व memor Tara आई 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 वाल हेड्या आई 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 हम एई आई आई येञंग। इह अच़्। हुआ हुआ जाओ येख अच्छ। नच्छ। किया खनुट नच्छ। हुआ पुप येख हुआ ल Ensuite नच्छ॥ पुप तुप च्छ। थिया फ़्ग विक्रान जहांकर खान का चानी तुश्माशा अपनी मौत की उल्टी किन्ती शुरू करते है तेक तौक विक्रान जहांकर तौक विक्रान जहांकर तौक विक्रान जहांकर तौक युण झाल यहाओ तेपक वाँ त्याओ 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 सप्ट這邊 त्याओ तॉड़ नेच वाँ थब झाहाँ पिर राए झाहाँ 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 है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो खू ऑट कर दो पढ़ आता है तुम टेंशन मतलो, मैं सब सम्हाल लूगा थांक यू सर कम से कम आपने तो मेरे इरादों को गलत नहीं समझा इस ओके देखिए देश का सबसे बड़ा आतंकवादी जांगीर खान आज मारा गया हमें इस बात की खुशी है कि इस सीक्रिट ऑपरेशन को हमारे पुलीस देपार्टमेंट ने सभलता से पूरा किया उसने भयंकर जान लिवा वारिस तयार किया था इससे पहले कि वो फैल जाता हमने उसे रोक लिया हमने उसके साथ लियों को पकड़ लिया है अब देश की जनता निश्चिंत रह सकती है